पूर्व अब्जिला प्रमुक डॉक्टर सहदेव चौधरी ने पंचायती राज वभाग में चल रहे मंत्री और सरपंचों के ववात को दुर्भागे पूर्ण बताया फुर्स इंडिया से खास बाचीत में डॉक्टर सहदेव चौधरी ने कहा कि पंचायती राज से ही देश्व का सही विकास हो सकता है पंचायत जिन अधिकारों की हगदार है वो अधिकार उन्हें मिलने चाहिए अधिकारियों की दखल कम करने के जरूरत है पूर्वब जिला प्रमुक डॉक्टर सहदेव चौधरी से खास बाचीत की सहयोगी शुवेंदर सिंग परमाने नागोर के उप जिला प्रमुक डॉक्टर सहदेव चौधरी जो के पंचायती राज में बहुत लंबा अनुवव रखते हैं उनसे हम बातचीत करेंगे इस मसले पर सर पंचायती राज विवाग में इन दिनों जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि बिवाद की इस्तिती ये टकराव है सर पंचायती राज मंतरी के बीच इसको किस तरह से देखते हैं ऐसा है पंचायत राज के अंदर सर पंच और मंतरी मिलकर ही पंचायत राज बनता है इसलिए ठकराव जैसे कोई इस्तिती है नहीं और हमारे यहां जब मंत्री जी आये थे तो सारे सर्पंचों ने और हम सब ने उनका स्वागत किया था और जो कोई इस्तिती पैदा हुई है वो किसी ब्रहम के कारण हुई है और मैं समझता हूँ समय के साथ उस सब चीजें ठीक होगी मंत्री जी समझदार हैं और सर्पंच वी सब समझदार है और पंचायत राज जो है गरमीन ॸहत्र का एक बहुत बहूत रहा है और नागोड जिला जो है इस सब में अग्रिणी रहा हैं क्योंकि नागोड जिले के से ही 25 राज की सुरूआत हुई थी और यहां के भी स्कीम है वह बहुत जोड़दार ढंग से जो है जिले में चलती हैं और सारे लोग रूची लेते हैं हमारे यहां के जितने भी सरपंच हैं मैं समझता हूं वह सारे के सारे जो है अपवाद तो मैं कहूंगा नहीं बाकि सरपंच लोग और पंचाहित राज की सारी व्यवस् कि मैं इससे जनता को बहुत फाइदा हुआ है आज जैसे मैं बात कह रहा हूं जो अभी पिछले दिनों बात चली थी नरेगा के बारे में मैं नरेगा के लिए कहना चाहूंगा कि नरेगा एक पंचाहित राज का बारत सरकार जिस टाइम पे मनमाउन सिंग जी परदान मंतर है नेरी इरिगेशन है नहीं तो यहां के लोगों को रोजगार की बहुत बड़ी जुरूरती और यह रोजगार की स्कीम जो है नरेगा के अंदर नरेगा की स्कीम ही रोजगार के लिए और यहां के ज्यादा तर लोग यह नागोर के अंदर करीब करीब पौने छे लाख ल दूसरा जो नागो जिले के अंदर पानी की बहेंकर कमी है और इस कमी वज़ में जो नर्जागा की इस्की में आई है जिसके अंदर टांके के लिए मैं खास tray कहना चाहूँ ँगा क्यूंकि टांके जो है वहर गर में बने और उससे लोगों को आज पीने के जो आरहा है वो कभी आता है कभी नहीं आता बहुत दिख्त है। और नीचे का पानी खा रहा है। तो लोगों ने जो इसका बहुत अच्छा बैनर्यफिट उनको मिला है। इसके अलावा नरेगा के साथ-साथ जो दूसरे काम हुए है, शड़कें, गाउं के अंदर इत्ता अच्छा नरेगा काम हुआ है, कि आज आप ब्लॉग देखेंगे, तो गाउं जहां पहले कादा मिट्टी चलना ही नहीं हो पाता था गाउं की गड़ियों में, वो सब जगे ज्यादा तर गाउं में पके ब्लॉग लग लग गए, जिससे लोगों को जो है बहुत रिलीफ मिली है, तो मेरा ये मानना है, कि नरेगा से एंप्लॉइमेंट का बहुत बड़ा फाइदा हुआ है, नरेगा से जो है, इंफ्राइस्ट्रॉक्चर क्रियेशन के अंतर बहुत मदद मिली है, अपवाद सुरूप, मैं ये नहीं कहता है, बहुत जो है, सब जगे अंड़िट परसेंट है, कई जगे अपवाद हो सकता है, कि कुछ छोटी मोटी गड़बड भी होई हो, क्योंकि इतने बड़ी वेवस्ता है, ये अपने आप में अगर दूसरी किसी योज करोड रुपे खर्च किये हैं, जिसमें से 494 करोड उनने मजदूरों को पेमेंट किया है, तो 494 करोड रुपे जब पेमेंट मजदूरों को हुआ है, जिसमें 70% करीब करीब महिला हैं, जिसमें से 30% जो है सेडल कास्ट है, जो एक बहुत बड़ा नंबर है, तो आप समझ टो मै alleinा के पास में किता पैसा है गाओं के अंदर मैं आनको को पैसा मिलता ही नहीं है जिस ? लोगों की जिंदगी बदल दी तो इसलिए वो जो इस काम पे ज़्यादा जोड़ देते हैं और पंचायतें भी जो हर काम में होड़ है कि कौन ज़्यादा ज़्यादा काम करवाता है और वो जो employment मांगते रहते हैं कहते हैं हमारे गाम में सैंक्शन करो हमारे गाम में सैंक्शन करो तो यह सारा एक बहुत ही अच्छा तंत्र विक्षित हुआ है इसके अंदर जो गडबड़ी की बात आई है उसके लिए मैं करना चाहूंगा कि पंचाहित राज जो है जब शुरू हुआ था इसके अंदर ब्यूरोक्रेसी का इंट्रफेरेंस मिनिमम था लेकिन फिछले कुछ समय से जिस तरह से सेंटर में मेरा अगर भीरोक्रेसी सही डंक से जैसे मान लूई जो बात आई चाहरें हैं उसके अंदर ऑच साल बर के लिए करीब da पंचायत में 1,500, 200, 1,500 दो सो काम होते हैं, आज 500 पंचायत हैं, करीब जिले के अंदर 10, 12,000 काम होते हैं, तो 10, 12,000 बहुत बड़े काम हैं, और इस से जो पैसा आता है, वो लोगों को जो है हर व्वक्ति के खाते में जाता है, जिससे बहुत बड़ा रिलीव मिलती है, इसके अलावा मेरा ये मानना है कि नरेगा के अंदर जो स्कीम बनती है वो सुरू से वाड से सुरू होती है वोई वाड सबा बनती है फिर ग्राम सबाम आता है फिर पंचाई समीती में आता है फिर जेला परिस्द में आता है और फिर प्लान बनके उसमें से सेंक्षन होती है जिसके नहरेगा में आज भी उनको employment मिल रहा है जो एक बहुत अच्छी बात है मैं समझता हूँ कि इससे लोगों को बहुत फाइदा हुआ है सर मैं इस समय नागोर में हूँ और नागोर ऐसी जगह जहां से पंचैती राज की नीप पड़ी देश में और मैं बात कर रहा हूँ आप से आपका बहुत लंबा अनुभव है दूसरी वारा उपजला प्रमुक हैं तो आप सुझाव क्या देना चाहेंगे सर क्योंकि आप बह मूल बावना के अनुरूब जो है गाउं की सरकार को गाउं के अधिकार दिये जाएं जिससे क्या है गाउं के सारे काम हो सके हर ग्राम पंचैत में उसका खुद का सच्चिवाई लेओ जित्ते विबाग गुंटीस विबाग जो है आज मात्मा गांदी ने ग्राम सोराज की कलपना की थी और मैं समझता हूं राजीव गांदी जी ने जब देश बरका दोरा किया तब उन्होंने यह महसूस किया कि दिली और राजीव की राज़्दानियों से जो है काम नहीं चल सकता और हमें गाउं की सरकार को ही मजबूत करना पड़ेगा तो मेरा यह मानना है ग् सचेवाले के अंदर सारी तरह के लोगों को दाइत वे दे जाएं पंच से लेकर के पंच उपसर पंच सरपंच पंचाईशमी सरदेशिये जिला परिशिये सरदेशिये और परबगान और परमुग और इसके अंदर जो ब्यूरोकरिटिक इंटरफेरेंस है उसको गटाया ज बढूर बहूराएं उसके हैं और आज जो जंता की समझेंएं की जनता को हर सिकायत के लिए आप देख़ो जब भी सिकायत और इनकी एक सो एक एक से की जो कंपलेंट है उस पेikalавно प्रिशिये कंपलेंट आती है कि क्योंगी पंचाईशमी इस सिम्मित हैं और इस में भी बू लोग जी मुख्य मंत्री हैं जो पहली राजीव जी के साथ ही रहे हैं और उन्होंने पिछली बार जब ये पहली बार पढ़ा रहे थे तो उन्होंने गुंटीस विशियों में से सोड़ा विशे पंचाइद राज को ट्रांसफर कर दिये थे और ये कलपना की जा रही थी कि अबगी बार जब आएंगे तो वो सारे विशे ट्रांसफर करेंगे और उस पे काम होगा हमारे जो युवा मंत्री हैं मैं समझता हूं वो इंजीनियर भी हैं और काम के जानकार भी हैं गाउं के रहने वाले हैं एनरजेटिक हैं सभी तरह के गुण उसमें हैं और वो सब मि हो जाएगी कानून के रूप में कि पंचायत राज हर गाउं की समश्या का समाधान कर सके और लोगों को जैपूर और दिल्ली या कहीं दूसरी जगों के चकर नहीं काटने पड़े मैं इस मोके पर ये भी कहना चाहूंगा कि आज जैसे पंचायतों के साथ-साथ जैसे सरकार कॉंग्रेस गॉर्मेंट ने जब आजादी के बाद किसानों को जमीन के राइट्स दिये लेकिन राइट्स के साथ उन्होंने इसके जो माइनिंग आज जैसे मान लीजए मेगाले हैं और वहाँ सब जगे माइनिंग राइट्स हैं यहां पिछले कुछ सरकार ने आपके जि में मैकजिमम मिनरल है तो यह जो है यह भी पंचायतों को देखकर के और ग्रामींड योंग को बेरोजगारी खतम करने के लिए और दूसरे जिते भी लोग हैं ग्रामींड सेत्र के उनको उद्योग पति बनाएं अभी सरकार क्या कर रही है कि एक्चुली ग्रामीनों की जम विचारा दीन है इमामी आगई वो भी इसी परक्रिया में विचारा दीन है कि हज़रों लोगों को जो है बेगर कर देगी बेरोजगार कर देगी और किसानों को कोई फाइदा नहीं होने वड़ा तो मेरा निवेदन है सरकार से कि यह जो किसानों की जमीन है और जो गाउं क लिए सेरों के चकर काट रहें, वो सेरों के चकर नहीं काटें, और गाउं के संसादनों का उप्योग करके, और गाउं के अंदर ही जो अपनी मजदूरी कर सकें, गाउं के लोगों को उसका उप्योग मिल सकें, उद्योग जो है, जो प्रोसेसिंग का काम करतें, वो प्रोसेस आपक हुए रोजगार के लिए चाहिए पंचायतों को संसाधन उपलब्त कराना चाहिए और लोकल रोजगार लोगूं को मिले इसके बारे में चिंतन करना चाहिए आज हमारे यहां जगे जगे हाईवे निकल रहे हैं लेकिन उनके पडोस में जो है अजरुवी का जमीन पड़िये अगर युवाओं को वहाँ पे आपके इस तरह के प्लांटेशन जिसके अंदर फ्रूट्स हों फल पेदा फल पोदे लगाएं और उसके साथ जो है सड़के पानी का स्टोरेज कर लें और उसके से जो है लोगों लिनियर भी हैं और उनमें जोस है जजबा है काम करने की इच्छा है मैं समझता हूं कि नागोर के लोगों से भी और पंचाहित राज के लोगों से विचार भी मरस हो और इसको एक नए सुरूप दिया जाए जिससे गाउं को सही माइने में गाउं की सरकार का बेनिफिट मि लेकिन हमारे पंचाहित राज में भी इस तरह की ने तो कोई आर्गिटेक्ट हैं जो इनको नरेगा के तहित करने वाले काम के कोई नक्से वगरा प्रोटोटाइप दे दिये जिससे लोगों को पता ही नहीं लगता और इस तरह के लोगों को दिया जो अने एक्सपीरियंस होना चाहिए और नरेगा का जो क्रोडू रुपे का बजट जो भारत सरकार ने एक कानून के तहत दिया है मेरा ये मानना है कि नरेगा को जिस कानून के तहत दिया है जिसकी वज़े से आज देश इतने दिन से जो अनेंप्लोईमेंट में आगे रहा है क्यों अनेंप्लोई सरकार को सुझाब दे दिये, सीएम को दे दिये, पंची दार अरज मंत्री को दे दिये, सर पंचों को आप क्या अपील करना चाहेंगे? तो उनको असिस्टेंस प्रोवाइड की जाए, उनको मार्ग दिसन प्रोवाइड की जाए, उनके अंदर कम्पीटिशन की बाहुना पैदा की जाए, आज हमारे हजरू गाउं ऐसे हैं, जिनके अंदर हो सकता है कि मंत्री जी की रिपोर्ट में कई जगे खराबी आई हो, मैं नहीं जानता, लेकिन हमारे ध्यान में जरू गाउं ऐसे हैं, जिनके अंदर बहुत बड़ी आ काम हुआ है, और अगर मंत्री जीर उनकी टीम देखना चाहे, तो हम वो काम दिखा भी सकते हैं, हम चाते हैं कि हमारे जो अच्छे लोगों ने काम कियें, क्योंकि आज हम साइद नहीं है, लेकिन हमें इसको जो है थ्रस्ट करने की बजाए, नागोर के जो सरपंच हैं, जो बहुत एक्टिव हैं, बहुत महनती हैं, बहुत काम करने वारे हैं, और मैं समझता हूँ, अगर उसकी एनरजी का, जिस तरह से मेनरजी के, हमारे मंत्री जी के एनरजी, और साइद का साइद सरपंच के एनरजी, जोनों मिलकर के अगर काम करते हैं, और बाकी जो पंचाहित राज के लोग हैं, चाहे परदान हैं, चाहे पंचाहित के सदशिय हैं, चाहे पंचाहित समिती सदशिय हैं, चाहे जिलापरदी सदशिय हैं, सब का सहयोग लेकर के काम क करेंगे तो इसकली ऐलग होगी बात भी केना चाहँँगा आज देश के अंदर किसी भी व्यवस्ता कि अंदर बिना पैशे काम करने वाड़ा कोई करम कोई होगा तो आपका पंचयत राज का जनपर्टिदी जन्दी के अंदर पंच को कोई पैसा नहीं मिलता परदान को कोई पैसा नहीं मिलता सरपंच को जो है महिने के 30 रुपे आपके प्रमुग को दस जार रुपे मिलते हैं तीन रुपे रोज और बाकी किसी को कोई पैसा नहीं मिलता नगरपाली का अंदर पांचो वोट लेने व सब ni कर पंचाइब जो चार बंचाइबिमने सबस्किति चुनाव है जिस को लोग लड़के आते हैं और वो जनता का काम करने के लिए आते हैं मैं सम turbo हुझता हो इस तंत्र को मजबूत करने कि आविश्क्ता है उनकी जो समिश्या हैं उनको सुनने कि याउशुक्ता हैं और गाउं की समिश्याओं को एंडोर्स करने की जरूरत है ये समय आ गया है आज जो सरकारें चिंतन कर रही है कि हमारी हार का या हमारी जीद का क्या कारण है मैं समझता हूँ ये ग्रामीन जनता ही है जो सारा कुछ जो है उनको जब तकलीफ होती है तो ना दें जो एक अनुकरनी हो अनुठी हो जिससे क्या है पूरे देश के तंतर का जुआ विकास हो और उसके अंदर हिंदोस्तान का नकशा बदल दे अगर गाउं का नकषा बदलेगा तभी जागर के देश का नकशा बदलता आप जित्ते भी हमारे economist हैं जितने भी हमारे बुजूर्द चाहे परदान मंत्री रहे हूं उन सब ने हमेशा यही बात कही है कि हिंदुस्तान की तरकी का रास्ता गाउं के होकर निकलता है तो गाउं की तरकी जरूर ही है गाउं के लोगों का विश्वास जरूरी है गाउं के लोगों वहां शिक्षा जरूरी है वहां आपके सेर की सारी सुईदाएं वहां जरूरी है ताकि गाउं से बीड सेर में नहीं आए और गाउं का विकास पूरी तरह से होगा तभी जाकर के देश का विकास होगा ये मेरा आप लोगों से निव पर धक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक्रक् अपने विचार साजा की हैं फर्ष्ट इंडिया से और उन्होंने मुक्य तोर पर कहा है कि पंचयती राज विभाग में जो अधिकारियों का हस्त छेप है वो कम होना चाहिए और पंचयती राज से जुड़े हुए पंच सरपंच जिन अधिकारों के हकदार हैं वो अधिकार को मिलने चाहिए केमरामेंट गिरीज के साथ शेविंद्र प्रताप सिंग परमार फर्ष्ट इंडिया न्यूज नागौर